Stop paying for ads. तो दोस्तों, अगर आप भी affiliate marketing, CPA marketing या किसी भी ऑनलाइन बिजनेसेस के लिए टारगेट ट्रैफिक को फाइंड कर रहे हो तो आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी। आपके दिमाग में यह आ रहा होगा क्यों ना आप अपने प्रोडक्ट्स या फिर बिजनेसेस के लिए पेड एड्स को रन कर लें। तो दोस्तों, पेड एड्स को रन करना इतना आसान नहीं है। पेड एड को रन करने के लिए सबसे पहले आपके पास पेड एड को रन करने का एक्सपीरियंस चाहिए, दूसरा आपके पास डिसेंट बजट चाहिए। अगर आपके पास ये दोनों स्किल्स है तभी आप यहाँ पर अपनी पेड एड को रन कर सकते हो। एंड दोस्तों, एक बिगिनर के लिए बजट बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। तो दोस्तों, इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके साथ दो ऐसी वेबसाइट शेयर करने वाला हूँ जिनके ऊपर आप अपनी एड्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में रन कर सकते हैं। अगर आप इन वेबसाइट के ऊपर अपने प्रोडक्ट्स की एड को फ्री ऑफ कॉस्ट में रन करते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ से बहुत सारा टारगेट ट्रैफिक निकाल पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको इन दो फ्री की वेबसाइट के बारे में जानना है जिनके ऊपर आप अपनी एड्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में रन कर सकते हैं, अगर आपको इसकी पूरी जानकारी चाहिए तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है, एक भी पार्ट को मिस नहीं। तो दोस्तों, आज की हमारी पहली वेबसाइट का नाम है my ad note dot com. My ad note dot com basically एक फ्री एड्स की वेबसाइट है जिसके ऊपर आप अपने प्रोडक्ट्स और ऑफर्स की एड को फ्री ऑफ कॉस्ट में रन कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि लोग किस तरीके से यहाँ पर अपनी एड्स को रन कर रहे हैं, सेम इसी तरीके से आप भी यहाँ पर अपनी एड्स को रन कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने सारे लोगों ने यहाँ पर अपनी एड को रन किया है और सभी एड के व्यूज को भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप भी यहाँ पर अपनी एड को रन करते हैं तो डेफिनेटली आप भी यहाँ से इतना सारा डिसेंट व्यूज निकाल सकते हैं। अब इसके माध्यम से आपको मंथली कितना ट्रैफिक मिलता है, वह किस कंट्री से मिलता है, उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने सिमिलर वेब को ओपन कर लिया है और जैसे कि आपको यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है, माई एडनो डॉट कॉम के माध्यम से आपको मंथली साढ़े चार लाख तक का ट्रैफिक मिल जाता है। एंड जितना भी ट्रैफिक आपको यहाँ पर मिलता है उसका 70 से लेकर 80% का ट्रैफिक आपको टायर वन कंट्री से मिलता है, मीन्स USA, UK और Canada से मिलता है। अब इसके ऊपर आपको अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने वेबसाइट को ओपन कर लिया। जैसे ही आप यहाँ पर वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपके सामने यह वाला पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा साइन अप का। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक न्यू पेज आएगा जहां पर आपको बेसिक डिटेल फिल करने के लिए कहा जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपको अपने फर्स्ट नेम को डालना है, यहाँ पर आपको अपने लास्ट नेम को डालना है, यहाँ पर आपको अपने ईमेल एड्रेस को डालना है, फिर यहाँ पर आपको अपने पासवर्ड को डालना है, फिर पासवर्ड को आपको यहाँ पर कंफर्म करना है, फिर टर्म और कंडीशन को आपको यहाँ पर एक्सेप्ट करना है, फिर रजिस्टर इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसा आप रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ईमेल आएगा जहां पर आपको अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए कहा जाएगा। आपको यहां पर अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना है और आपका my ad note dot com के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। सो दोस्तों, जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी एड्स को कैसे पोस्ट करना है उसकी स्टेप बाय स्टेप जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर अपनी एड को पोस्ट करने के लिए सिंपली आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पोस्ट न्यू एड का। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज आएगा जहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा मार्केटिंग एड्स का और दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा जॉब एड्स का। अगर आप यहाँ पर affiliate marketing कर रहे हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर मार्केटिंग एड्स को सिलेक्ट करना है। अगर आप इसके माध्यम से cpa marketing कर रहे हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर जॉब एड्स को सिलेक्ट करना है। अब आपके यहाँ पर चॉइस है कि आप इस प्लेटफॉर्म के ऊपर कौन सी मार्केटिंग करना चाहते हैं। जैसे कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको एग्जांपल देने वाला हूं मार्केटिंग एड्स का, तो सिंपली हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। जैसा हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने यह वाला पेज आता है एंड पहला ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलता है I want to. तो सिंपली आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आप यहाँ पर सेल करना चाहते हैं या फिर आप यहाँ पर बाई करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर affiliate marketing करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर सेल करना चाहता हूँ, तो सिंपली हम यहाँ पर सेल के ऊपर टिक कर देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है फॉर what vertical, means आप यहाँ पर किस कैटेगरी के ऊपर वर्क करना चाहते हैं। जैसे कि मैं हेल्थ की कैटेगरी के ऊपर वर्क करना चाहता हूँ तो सिंपली हम यहाँ पर हेल्थ को सेलेक्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है ऑन what basis, तो यहाँ पर आपको सब कैटेगरी मीन्स आप यहाँ पर किस टाइप के प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर cpa marketing करना चाहते हैं, पीपीआई चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है सब्जेक्ट का। सिंपली आपको यहाँ पर अपने प्रोडक्ट के अनुसार टाइटल को क्रिएट करना है और उस टाइटल को आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। एंड यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट को अच्छे से डिस्क्राइब करना है एंड यहीं पर ही आपको अपने एफर्ट लिंक को भी कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। और एफर्ट लिंक लगाने के लिए सिंपली आप यहाँ पर लिंक्स का यूज कर सकते हैं। द नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है प्लेटफॉर्म का, मीन्स आप अपनी एड को मोबाइल के ऊपर या फिर डेस्कटॉप दोनों के ऊपर दिखाना चाहते हो तो उस केस में आपको यहाँ पर दोनों को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप अपनी एड को ओनली डेस्कटॉप के ऊपर दिखाना चाहते हो तो सिंपली आपको यहाँ पर डेस्कटॉप के ऊपर टिक करना है। अगर आप अपनी एड को मोबाइल फोन के ऊपर दिखाना चाहते हो तो उस केस में ओनली आपको यहाँ पर मोबाइल के ऊपर टिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है सोर्स का, तो सिंपली आपको इसके ऊपर जाना है एंड आप यहाँ पर क्या करना चाहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर ईमेल मार्केटिंग के थ्रू करना चाहते हैं, लीड जनरेट करना चाहते हैं, पॉडकास्टिंग करना चाहते हैं, जो भी चीज आप यहाँ पर करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर टिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है जियो टारगेट का, मीन्स किस कंट्री को आप यहाँ पर टारगेट करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स को टारगेट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ यूनाइटेड स्टेट्स, तो हमारे सामने यूनाइटेड स्टेट्स आएगा, हम सिंपली इसको टिक करते हैं।
तो जिस भी कंट्री को आप यहाँ पर टारगेट करना चाहते हैं उन कंट्रीज को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इतना काम करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर आना है और पोस्ट माई एड इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी एड यहाँ पर रिव्यू में चली जाएगी। अगर आप यहाँ पर डिसेंट तरीके से अपनी एड को बनाएंगे तो डेफिनेटली आपकी एड यहाँ पर अप्रूव होगी, वो इनके होम पेज के ऊपर दिखाई देगी, आपकी एड के ऊपर traffic आएगा। अगर आपकी एड के ऊपर डिसेंट traffic आएगा और टारगेटेड कंट्री से traffic आएगा तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर सेल मिलेगी और आप यहाँ पर affiliate marketing या फिर cpa marketing के माध्यम से पैसे अर्न कर पाएंगे। दोस्तों आज की हमारी दूसरी वेबसाइट का नाम है American list dot com. American list dot com एक बहुत ही बड़ी फ्री एड्स की वेबसाइट है जिसके ऊपर आप अपनी किसी भी कैटेगरी के प्रोडक्ट की एड्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में रन कर सकते हैं। अब इसके माध्यम से आपको मंथली कितना traffic मिलता है, वह किस कंट्री से मिलता है, उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सिमिलर वेब को ओपन कर लिया है और जैसे कि आपको यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है कि अमेरिकन लिस्टेड डॉट कॉम के माध्यम से आपको मंथली 1.1 मिलियन तक का traffic मिल जाता है और जितना भी traffic आपको यहाँ पर मिलता है उसके अंदर आपको 98% का traffic मिलता है USA से। मीन्स अगर आप यहाँ पर अपने सीपी ऑफर्स या फिर एफे प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं तो डेफिनेटली आप अपने लैंडिंग पेज के ऊपर टारगेट traffic ले पाएंगे। अगर आपके लैंडिंग पेज के ऊपर टारगेट traffic आएगा तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर सेल मिलेगी और आप इस वेबसाइट के माध्यम से मनी मेक कर पाएंगे। अब इसके ऊपर आपको अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो दोस्तों इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना कोई बड़ी बात नहीं है। सिंपली आपको इसके होम पेज के ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको रजिस्टर का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी बेसिक डिटेल को फिल करना है, फिर रजिस्टर इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्टर के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास एक ईमेल आएगा जहां पर आपको अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए कहा जाएगा। आपको यहाँ पर अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना है और अमेरिकन लिस्टेड डॉट कॉम के ऊपर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाए। तो दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी एड्स को कैसे रन करना है उसकी स्टेप बाय स्टेप जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो दोस्तों ऐड को रन करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पोस्ट एंड ऐड का। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज आएगा जहां पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। यहां पर आपको अपने प्रोडक्ट की कैटेगरी के अनुसार अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करना है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर होम एंड गार्डन के प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ, तो सिंपली मैं यहाँ पर गार्डन एंड हाउस की कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
जैसे ही हम यहाँ पर गार्डन एंड हाउस की कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे तो हमारे सामने न्यू पेज आएगा, जहाँ पर हमें अपनी ऐड की डिटेल को फिल करना होगा। जैसे कि यहाँ पर आपको अपने टाइटल को पुट करना होगा। जो भी आप अपने प्रोडक्ट के लिए टाइटल क्रिएट करेंगे उसको आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा कि आप यहाँ पर क्या करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर सेल करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैंने फॉर सेल को सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट की प्राइस को टाइप कर देना है। यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट को डिस्क्राइब करना है कि, कि आपका प्रोडक्ट किस प्रकार से लोगों की यहाँ पर हेल्प कर सकता है, उसको आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। यहाँ पर आपको अपने लैंडिंग पेज के लिंक को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। तो उसके बाद सिंपली आपको थोड़ा सा जाना है एंड यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर देना है। यहाँ पर आपको अपने टारगेट कंट्री को सिलेक्ट करना है, मीन्स किस कंट्री के अंदर आप अपनी एड को रन करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके जिप कोड को आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। फिर I am not robot इसके ऊपर टिक करना है। फिर प्रीव्यू एड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी एड का प्रीव्यू आएगा। जैसे ही आपके सामने आपकी एड का प्रीव्यू आएगा तो उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट करने के लिए कहा जाएगा। सिंपली आपको सबमिट इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी एड यहाँ पर सबमिट हो जाएगी। जैसे ही आपकी एड यहाँ पर सबमिट हो जाएगी तो कुछ ही दिनों में आपकी एड इनकी होम पेज के ऊपर दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही आपकी एड इनके होम पेज के ऊपर दिखनी स्टार्ट हो जाएगी, आपकी एड के ऊपर ट्रैफिक आएगा और वहां से आपको सेल्स मिलेगी और आप यहाँ पर मनी मेक कर पाएंगे। आई होप आपको आज की दोनों एड्स की वेबसाइट पसंद आई होंगी। अगर आपको आज की दोनों फ्री एड्स की वेबसाइट पसंद आई हैं तो प्लीज़ चैनल को शेयर व सब्सक्राइब करें व इसको लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय।